आपने चुनाव के दौरान कहा कि अब आपने चुनावी राजनीति से संन्यास ले लिया है, आप क्या अपनी बात पे कायम है? अब आप कोई चुनाव नहीं लड़ेंगे?
बिल्कुल साहब, मैं इस बात पे बिल्कुल कायम हूँ। मैं इन लोगों की तरह नहीं हूँ जो सुबह कुछ कहते हैं शाम को कुछ कहते हैं। अभी मैं एक ट्वीट भी करने जा रहा हूँ हमारे श्रीमान जी के लिए।
तो क्या आप राजनीति से संन्यास, आप राज, आप राजनीति से संन्यास,
हाँ जी, हम्म? मैं मैं संन्यास क्या, I am out of the, बहुत हो गया साहब। मैं आज सत्तर साल का होने जा रहा हूँ, उनहत्तर साल का हो गया, तो अब, अब और क्या करेंगे साहब। अब नई पीढ़ी का जमाना है, लोगों ने बड़ी भारी समर्थन से हमारे बेटे को अब और से जिताया है, वो जाने उनका काम जाने, अपनी जिम्मेदारी संभाले।
जो ट्वीट करने वाले हैं वो बता दीजिए, हम खत्म करते हैं।
बट ट्वीट उन लोगों के लिए जो आज रंग बदल गए गिरगिट की तरह, वो जो ये कितने मासूम है, क्या से क्या हो गए देखते देखते, यही मैं डालने जा रहा हूँ साहब। उनके दोनों जो बयान है वो लगा के भेजने जा रहा हूँ। ये लोग जो रंग बदलते हैं साहब, सुनील जाखड़ रंग बदलने वाला भी नहीं है, ना ही सुनील जाखड़ एहसान फरामोश है। अगर सुनील जाखड़ कांग्रेस से उस समय अलग नहीं हुआ, जब ये बात उठी थी इसलिए नहीं हुआ कि आज मैं अगर अलग होता हूँ तो आज कांग्रेस पार्टी को इस बात का इल्जाम। मैंने तो कहा था ये जो इस हमारी नेत्री ने बोलते हैं क्या, नेत्री जी, नेत्री जी ने जो बोला है, ये इनकी सोच है, इनकी संकीर्ण सोच है, इनकी अपने वो कहते हैं their own insecurities, their own prejudices, वो बोलते हैं।
कांग्रेस में आप बने रहेंगे?
मैं कांग्रेस का हिस्सा हूं साहब, मेरे डीएनए में कांग्रेस है।
ठीक है, आखिरी में आप भी कह रहे हैं कैप्टन साहब के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी थी, कांग्रेस पार्टी ने भी यही समीक्षा की। रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि कैप्टन साहब की जो एंटी इनकम्बेंसी थी उसको हम खत्म नहीं कर पाए, इस वजह से आ रहे, लेकिन उस पर पलटवार किया कैप्टन ने, उस पर मैं चाहता हूं आप आखिरी में जवाब दें। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड, यूपी और गोवा और मणिपुर में कौन सा कैप्टन अमरिंदर सिंह के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी थी? कांग्रेस की ये जो हार हुई है पांचों राज्यों में, आप कैसे देखते हो और कैप्टन को क्या जवाब देंगे आप?
मैं उस लेवल पे बात नहीं कह सकता। मैं तो इतना कहूंगा कि जहां तवक्को ही उठ गई गालिब, कोई किसी से गिला क्या किसी से गिला करे कोई। हमारी तवक्को ही Punjab से थी और कैप्टन साहब से इतनी तवक्को थी कि Punjab के लोगों ने सतहत्तर कोई वेव नहीं थी, कैप्टन साहब की वेव थी। It is सारे जो लीडर आज कोसते हैं उनको, वो भी तब कहते थे अभी कैप्टन अमरिंदर सिंह ने हमारी सरकार बनाई है कांग्रेस की। तो जितनी एक्सपेक्टेशन कैप्टन साहब से थी, उन उम्मीदों के ऊपर उस हिस्से का काम हुआ नहीं। इस वजह से इसीलिए मैं मानता हूं कि अगर इस समय मैं कैप्टन साहब को अगर उस समय ये बातें चिताई जाती कि लोगों को आपसे उम्मीदें बहुत हैं साहब, और ये जो आपकी जो चाहे कोरोना आ गया बीच में, वो एक दफा से वो भी अपने नज़रबंद से ही हो गए, हाईकमांड भी नज़रबंद होगी, वो भी नज़रबंद हो गए, इन सारी बातों को मिलके इसका ये निष्कर्ष निकला कि वो जो धारणाएं थी वो और मजबूत हो गई कि ये लोग तो वाकई मिले हुए हैं, कुछ करना ही नहीं चाहते।
इसीलिए आप भी मानते हैं कि हार
वो सबसे बड़ा आज सबसे बड़ा अगर अभिशाप Punjab के लोग मानते हैं वो अकालियों को मानते थे, अकालियों बादल साहब को और इनका जो सुखबीर बादल का जो इनका जो काम करने का स्टाइल था उसको लेके था। उनके साथ सांठ गांठ की जो बातचीत चल पड़ी, उसको लेके लोगों में एक बड़ी भारी नफरत, घृणा पैदा हो गई थी साहब। उस घृणा का हमें शिकार होना पड़ा। हम ये था, अगर उस घृणा को हम तोड़ देते, अगर कहीं ना कहीं that image should have been broken, तो मैं कि इतने से बात बन गई थी साहब, इतना ही वो नहीं कर पाए। और ये कम्युनिकेशन गैप की वजह से हुआ है। अगर ये बेहतर तरीके से कम्युनिकेट हो जाता, इसकी इंपॉर्टेंस कैप्टन साहब तक कन्वे हो जाती, तो मैं समझता हूँ कि ये नौबत यहाँ तक आती नहीं। ये अठारह सीटें सो मैं कहता हूँ अगर उन हालातों में भी ले जाते तो पच्चीस तीस तो अभी ले, ले गिरते हम।
कैप्टन के रहते भी।
मैं समझता हूँ कि अगर सारा ताम जाम सही चला लिया जाता, जैसे ताम इनका बिठा के सिद्धू साहब को और कैप्टन साहब को साथ अगर चला के चला दिया जाता, तब भी मैं समझता हूँ कि इतनी सीटें तो आ जाती। ये तो उसी लिए तो मैं बार बार कह रहा हूँ कि गए तो थे नमाज बख्शाने है तो उससे भी बुरा हाल हो गया। पच्चीस तीस सीट तो उस हालात में ले जाते हम जो आज अठारह पे आ गए सब।
आप कमेंट करना चाहेंगे कि कांग्रेस के कुछ सीनियर नेता जिन्हें जी ट्वेंटी थ्री कहा जाता है, वो नेतृत्व परिवर्तन की बात अंदर खाने कर रहे हैं। आपको लगता है कि कांग्रेस में अब वक्त आ गया है कि गांधी परिवार को स्टेप असाइड करना चाहिए और किसी और को मौका देना चाहिए पार्टी को नेतृत्व कर?
देखिए, बड़े सीनियर लीडर हैं साहब, छोटा मुंह और बड़ी बात। मैं पर एक बात मैं कहूंगा साहब, जो मैंने नेत्री जी के लिए बोला है, बाकियों से भी पूछा जाए साहब उनकी कंट्रीब्यूशन क्या है। जिन जिन की कंट्रीब्यूशन है साहब वो वो सवाल उठाएं, जिनकी कंट्रीब्यूशन है वो सवाल उठाएं। ये नहीं कि हर एक ऐरा गहरा वहां खड़ा होके बोले चले जा रहा है।
गांधी परिवार के नेतृत्व पे सवाल उठाना सही नहीं है।
दे सवाल उठाएं साहब, पर सवाल वो उठाए जिसके वो कहते हैं ना, पत्थर, पहला पत्थर वो मारे जो अंदर झांक के देखे भी आपने क्या किया, आपकी क्या कंट्रीब्यूशन थी, जो आप, आपको क्यों सुनील जाखड़ आपको लीडर माने। पहले तो मेरे को ये बताएं साहब, मैं हुड्डा साहब को लीडर मानने को तैयार हूं, उन्होंने यहाँ पे कांग्रेस जोड़ के रखी है, बांध के रखी है। मैं उन लोगों को मानने के लिए तैयार हूं जिन्होंने contribute, nobody can question doctor Manmohan Singh ने जो कुछ किया है, nobody can question such leader साहब। जो लोग बनाए हुए हैं, जिन्होंने सारी उम्र राज्यसभा में निकाली है, वो आके क्वेश्चन कर रहे हैं साहब राहुल जी को। That's not done, that's not fair. आप सवाल करो, बैठ के बात करो, उसका हल निकालो। ऐसा आदमी लेके आओ जिसके ऊपर लोगों का विश्वास जचता हो। कोई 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 बुरी बात नहीं है साहब, बैठ के अंदर बात हो। ये क्या, ये क्या मसला हुआ अभी? आप, आपके पल्ले करे नहीं दाने थे, अम्मा चली बनाने, आप जाके लीडरशिप मांग रहे हो कांग्रेस पार्टी की, आपका कंट्रीब्यूशन क्या है? मैं जैसे कहा उन्होंने Punjab के लिए सवाल क्या उठाया तीस साल में, एक बार बता दें उनका, इनका क्या कंट्रीब्यूशन है साहब। जो कुछ लोग जो हैं जिनको मैं पर्सनल तौर पे जानता हूं, they are all very respectable people, बताएं क्या है।
शुक्रिया बात करने के लिए। सुनील जाखड़ Punjab कांग्रेस के सीनियर लीडर, विधानसभा चुनाव की कैंपेन कमेटी का नेतृत्व भी कर रहे थे। विस्तार से हार की जो वजह थी वो बताई है और साथ ही आने वाले वक्त में Punjab में कांग्रेस का रिवाइवल कैसे हो सकता है वो भी अपनी तरफ से बता रहे हैं। देखना यह है कि किस तरह कांग्रेस हाईकमांड Punjab को लेकर आने वाले दिनों में फैसले करता है और सबसे बड़ा सवाल यही है कि कांग्रेस पार्टी जो बुरी तरह हारी है विधानसभा चुनाव में, क्या Punjab की राजनीति में वापसी कर पाएगी या नहीं। कैमरा पर्सन निखिल रस्तोगी के साथ जैनेन्द्र, एबीपी न्यूज, पंचकुला।